अब इसके बाद हम लोग नेक्स्ट, इसमें आपने फाइटो जो भी gibberellic acid था उसका आपने सारी चीज़ें जान ली कि उसका स्ट्रक्चर क्या होता है, ठीक है, उसकी बायोसिंथेसिस कैसे होती है, उसके एंटी जिब्रेलिन्स क्या हैं। अब हमें नेक्स्ट देखना है कि ये Mode of Action कैसे शो करता है। और इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट प्रोटीन होती है DELLA, जिसको हम लोग DELLA repressor कहते हैं। DELLA एक प्रोटीन है, इसको DELLA repressor कहा जाता है। ये ये कैसे काम करता है और इसका मतलब कि gibberellic acid का Seed Germination में क्या रोल है या फिर अदर सिग्नलिंग में, ग्रोथ एंड डिफ्रेंशिएशन में इसका क्या रोल है, ये सारी चीज़ें अब हम लोग वन बाय वन देखेंगे। तो सबसे पहले जैसे हमने बताया कि gibberellic acid की सिग्नलिंग में सबसे इंपॉर्टेंट एक DELLA repressor होता है, ठीक है। पहले तो हमें DELLA repressor के बारे में जानना होगा, ठीक है। DELLA repressor क्या होता है? DELLA repressor एक प्रोटीन है, ठीक है। ये प्रोटीन जाहिर सी बात है किसी जीन से ही कोड की जाएगी। DELLA gene are defined as repressor of gibberellic acid signaling. DELLA gene जो कि DELLA प्रोटीन को कोड करता है, ये रिप्रेसर होता है gibberellic acid signaling के लिए। कि gibberellic acid की सिग्नलिंग अगर रुकी हुई है तो DELLA repressor काम कर रहा है, और जब gibberellic acid की सिग्नलिंग काम करेगी तो उस समय ये DELLA repressor को हटाया जाएगा, इसको डिग्रेड कराया जाएगा, तभी gibberellic acid की सिग्नलिंग काम करेगी। DELLA protein is a nuclear protein. ये क्या होती है? न्यूक्लियर, मतलब कि ये प्रोटीन कहाँ पाई जाती है? न्यूक्लियस में पाई जाती है। Characterise by presence of DELLA motif. इसके पास एक DELLA मोटिफ होता है। इस प्रोटीन के पास, इसका नाम DELLA क्यों रखा गया? क्योंकि इसके पास एक DELLA मोटिफ होता है। DELLA का मतलब आपने अमाइनो एसिड पढ़ ली, अमाइनो एसिड के ये वन लेटर कोड लिखे हुए हैं और ये फुल नेम लिखा हुआ है, aspartate, glutamate, leucine, leucine, alanine. ये आपको कोड याद कर लेना कि ये जो इसका सीक्वेंस दिया हुआ है, तो DELLA मीन्स क्या होता है? DELLA मीन्स ये एस्पार्टिक एसिड है, है ना, ई को ग्लूटा ग्लूटामेट से हम लोग करते हैं, फिर ल्यूसिन से, फिर ये भी ल्यूसिन है, ये एलिनिन है। तो ये सीक्वेंस की वजह से इस प्रोटीन का नाम DELLA प्रोटीन कहते हैं और ये एक DELLA repressor है, किसके लिए? gibberellic acid के लिए। And DELLA contain DELLA domain. DELLA protein के पास क्या होता है? DELLA डोमेन होता है एंड एक ग्रेस डोमेन होता है, इसके पास एक ग्रेस डोमेन भी होता है, ठीक। तो आप इसको DELLA हो या ग्रेस डोमेन हो तो दोनों ही क्या कर रहे हैं, मतलब DELLA के पास ही एक ग्रेस डोमेन भी होता है, तो वो भी क्या करेगा, gibberellic acid की सिग्नलिंग को इनहिबिट करेगा, ठीक। DELLA प्रोटीन सच एज, अब DELLA प्रोटीन में क्योंकि भाई DELLA प्रोटीन का नाम DELLA प्रोटीन क्यों रखा गया, क्योंकि इसमें ये स्पेसिफिक सीक्वेंस पाए गए। अब DELLA प्रोटीन भी कई प्लांट में अलग अलग नाम से है, जैसे कि DELLA protein such as S L R one in rice. Rice में जो DELLA प्रोटीन होती है उसको एस एल आर वन कहते हैं। ये हम इसलिए बता रहे हैं, नॉर्मली तो DELLA के नाम से ही पूछा जाता है, लेकिन कभी कभी आपसे कोई ऐसा नाम पूछ लिया गया, अब आपको पता ही नहीं कि ये प्रोटीन है कौन सी, तो S L R one in rice में कहते हैं, ठीक है। लेकिन आपको एरेबिडोप्सिस का तो जरूर याद कर लेना, क्योंकि एरेबिडोप्सिस पूरे प्लांट फिजियोलॉजी की स्टडी एरेबिडोप्सिस थैलियाना पे की गई है। मैक्सिमम, मैक्सिमम, अ, स्टडी किस पे की गई है, एरेबिडोप्सिस थैलियाना पे, तो इसलिए आपको ये जरूर याद कर लेना है। और जो DELLA एरेबिडोप्सिस थैलियाना में पाया जाता है उसको हम लोग गाय gibberellin वन इनसेंसिटिव के नाम से, फुल नेम मत याद करिए, गाय, सॉरी गाय जी ए आई ये कहते हैं, या फिर आर जी ए इन एरेबिडोप्सिस कहते हैं, are repressor of plant development, ठीक है। DELLA प्रोटीन राइस में DELLA प्रोटीन को एस एल आर वन कहा जाता है, एरेबिडोप्सिस में DELLA प्रोटीन को जी ए आई और आर जी ए कहा जाता है। चांसेस ये हैं कि ज़्यादातर यही पूछा जाएगा कि DELLA प्रोटीन या फिर DELLA प्रोटीन जी ए आई लिख दिया जाए, तब तो आप समझ ही जाएंगे। लेकिन अगर ना लिखा हो, इन केस ना लिखा हो, सिर्फ जी ए आई लिखा हो, तब आप कैसे समझेंगे? तो आपको समझना क्या है कि जो जी ए आई है ये भी एक DELLA प्रोटीन है। DELLA inhibit seed germination, seed growth, flowering, G A reverse of this effect. मतलब क्योंकि DELLA जी ए signaling को इनहिबिट करता है, तो जीए signaling के थ्रू जो भी प्रोसेस होते हैं वो सारे DELLA की वजह से रिप्रेस होंगे। वो क्या हो सकते हैं, जैसे हमने आपको नॉर्मली बताया कि seed germination एक इसका मेजर फंक्शन है, सीड के ग्रोथ मतलब सीड डेवलपमेंट, सीडलिंग का ग्रोथ होना, फ्लावरिंग, ये सारे इसके मेजर फंक्शन है gibberellic acid के। और जब DELLA एक रिप्रेसर है जीए signaling के लिए, तो ये फिर क्या करेगा, ये तो कॉज करेगा ही इनहिबिशन। अब इसके बाद इसके बारे में कुछ और, gain of function mutation in DELLA gene lead to reduced GA signaling. अगर DELLA का फंक्शन क्या हो जाए, DELLA का फंक्शन गेन हो जाए, मतलब कि ज्यादा DELLA बनेगा, तो ज्यादा बनेगा तो जाहिर सी बात है कि जीए का क्या हो जाएगा कि सिग्नलिंग रिड्यूस होगी, ड्वार्फिज्म कॉज होगा, क्योंकि नॉर्मली gibberellic acid का काम क्या है, स्टेम को इलोंगेशन करना, ठीक है, स्टेम को इलोंगेट करना, और जब gibberellic acid signaling नहीं चलेगी तो प्लांट ड्वार्फिज्म की तरफ जाएगा। Whereas loss of function lead to increase GA signaling, that is tall और सिलेंडर फिनोटाइप। अगर, अगर क्या कर दिया जाए, DELLA का लॉस ऑफ फंक्शन कर दिया जाए, DELLA कम बनेगा तो जीए signaling ज्यादा चलेगी, और जब जीए signaling चलेगी तो मतलब प्लांट टॉल और पतला होगा, फिनोटाइप इस तरह का मिलेगा। All DELLA repressor have N-terminal DELLA regulatory domain containing the conserved sequence of this, ठीक है, मतलब कि किसी भी प्रोटीन में एक एन टर्मिनल होता है, एक सी टर्मिनल होता है, तो बोल रहे हैं कि जितने भी DELLA प्रोटीन होते हैं उनमें एक एन टर्मिनल रेगुलेटरी डोमेन होता है जिसके पास ये DELLA सीक्वेंस होता है, ये वाला एस्पार्टेट, वही ग्लूटामेट, ल्यूसिन, ल्यूसिन, एलिन, ये DELLA सीक्वेंस होता है। सी टर्मिनल पे एक ग्रेस डोमेन होता है, सी टर्मिनल पे क्या होता है, ग्रेस डोमेन।
ठीक है। फॉर अब ग्रेस डोमेन में भी मतलब कि नॉर्मली DELLA में ग्रेस डोमेन नहीं, लेकिन ग्रेस डोमेन को ऑब्जर्व कहाँ कहाँ किया गया है, एरेबिडोप्सिस के DELLA में, जैसे कि जी ए आई, आर जी ए या स्क्रू क्रो, ये कुछ प्रोटीन्स हैं, DELLA प्रोटीन्स हैं जिनके में एक ये भी डोमेन सी टर्मिनल पे ऑब्जर्व किया गया है। तो अब आपको ऑन the whole ये समझना है कि ग्रेस डोमेन भी DELLA की तरह ही काम करता होगा, इसका कोई अलग से फंक्शन नहीं होगा, बस वो भी उसका एक पार्ट है। तो पार्ट है तो वो भी रिप्रेस ही करेगा चीज़ों को। Soluble GA receptor protein GA insensitive dwarf lift DELLA repression through direct protein protein interaction. अब इसके बाद कह रहे हैं कि DELLA के रिप्रेशन को हटाने के लिए, अगर DELLA को ने रिप्रेस करके रखा है तो उसको हटाने के लिए एक एक सॉल्युबल रिसेप्टर होता है, ठीक है, जो कि gibberellic acid का रिसेप्टर होता है, जिसका नाम है जी I D one. अब आपको ये भी याद रखना है, क्या है, G I D one, lift DELLA repression through the direct protein protein interaction. तो हम आपको वो दिखा दे रहे हैं कि जैसे यहाँ पे आप देखिए, यहाँ पे क्या है कि एक ये gibberellic acid है, ये gibberellic acid आप देख पा रहे हैं, जिब्रेलिक ये क्या है, वही जी ए आई, जी ए आई वन क्या है, DELLA हो गया। किसमें पाया जाने वाला DELLA प्रोटीन, एरेबिडोप्सिस थैलियाना में पाया जाने वाला DELLA प्रोटीन। अब ये जब ये एक्टिव फॉर्म में, क्योंकि इसके ये जब अभी gibberellic acid signaling क्या है कि नहीं चल रही है, तो ये क्या कर रहा है, ग्रोथ को रिप्रेस कर रहा है, इनिबिट कर रहा है। फिर इसके बाद क्या होता है कि जब gibberellic acid की सिग्नलिंग होनी होती है तो gibberellic acid एक सॉल्युबल रिसेप्टर होता है जी I D one, ये जी I D one आप देख रहे हैं। तो ये क्या करता है कि ये जो gibberellic acid है ये जी I D one से बाइंड करता है, ये सॉल्युबल रिसेप्टर है G I D one, gibberellic acid से बाइंड करेगा। जब बाइंड कर लेगा तो ये DELLA से बाइंड करता है, ये जी I one DELLA से बाइंड किया, बाइंड करने के बाद क्या होगा कि इस DELLA को आगे चल के ये क्या करवा देता है, आ, मतलब डिग्रेड करवा देता है। अभी हम आगे सिग्नलिंग बताएंगे। डिग्रेडेशन हो जाता है एस सी एफ कॉम्प्लेक्स के थ्रू, और फिर क्या होती है, ग्रोथ होने लगती है। मीन्स कि DELLA ही तो सिग्नलिंग के लिए रिप्रेसर का काम कर रहा था, तो अगर हम DELLA को डिग्रेड करा दें तो फिर सारा काम होगा, और जीए ने रिसेप्टर से बाइंड करके रखा ही है तो सारा प्रोसेस होगा। तो इसको, इसको क्या करा गया, इसको डिग्रेड करा दिया गया और ग्रोथ हो गई। फिर एक स्टडी में ये देखा गया कि अगर हम DELLA प्रोटीन तो है, लेकिन DELLA प्रोटीन में जो बाइंडिंग डोमेन है, मतलब कि जो जी I D one से जो डोमेन बाइंड करता है, अगर हम वो म्यूटेट करा दें तो भी क्या देख रहे थे कि ग्रोथ रिप्रेस हो रही थी। इसका मतलब क्या हुआ कि DELLA तो है, ठीक है, DELLA में ये जो रिसेप्टर और जीए बाइंडिंग डोमेन है उसको क्या करा दिया गया, उसको म्यूटेट करा दिया। सपोज यहाँ पे कोई बाइंडिंग डोमेन था, ठीक है, यहाँ पे कोई बाइंडिंग डोमेन था, इसको म्यूटेट करा दिया गया, तो अब ये बाइंड तो नहीं कर पाएगा, लेकिन DELLA रिप्रेशन तो करेगा ही, ग्रोथ तो रोकेगा ही। तो ये तीन स्टडी करके इस तरह से देखा गया कि DELLA का किस तरह से रोल होता है और DELLA कब इनहिबिट हो पाता है। DELLA तब इनहिबिट हो पाता है जब gibberellic acid की सिग्नलिंग होती है, gibberellic acid soluble receptor के साथ बाइंड करता है और DELLA पे बाइंड करके उसको डिग्रेड करा देता है और इस तरीके से DELLA डिग्रेड हो जाता है। तो जो ये हमने वन टू थ्री आपको बताया, ये तीनों चीज़ें यहाँ पे लिखी हुई हैं, आप इसको एक बार <clears throat> पढ़ सकते हैं। जी ए जी ए आई मतलब कि ये इसका repress the growth develop dependent gene expression, ठीक है, इसने रिप्रेस करके रखा है। GA alone can not bind GAI reverse the repression, मतलब भले ही मीडियम में gibberellic acid है लेकिन ये बाइंड नहीं कर सकता है अकेले DELLA से जब तक कि इसके पास सॉल्युबल रिसेप्टर नहीं होगा। फिर दूसरे केस में क्या हुआ, जीए और जीआईडी रिसेप्टर कॉम्प्लेक्स बन गया, यहाँ पे जीआईडी और जीए कॉम्प्लेक्स बना, able to bind DELLA, DELLA से बाइंड कर सकते, targeting the repression of degradation, depressing the gene, और फिर वो जिस जीन को इनहिबिट करके रखा है वो डिप्रेशन हो जाएगा, डी रिप्रेशन, मतलब जो रिप्रेस था वो डी रिप्रेस, मतलब कि वापस एक्टिव फॉर्म में आ गया और ग्रोथ होने लगेगी। थर्ड कंडीशन में the mutant DELLA protein GAI is unable to bind GA this receptor, कि ऐसा म्यूटेंट बनाया गया जो कि इससे बाइंड नहीं कर सकता है, तो ऐसा नहीं, but continuous repress the gene expression, लेकिन ये इससे तो बाइंड नहीं कर पाएगा, लेकिन इसको पूरे को म्यूटेट या खत्म नहीं किया गया, उसमें बाइंडिंग डोमेन को सिर्फ खत्म किया गया। इससे ये पता लगाने के लिए कि इसके लिए बाइंडिंग डोमेन का क्या इंपॉर्टेंट रोल है, या फिर इसमें तब इसकी ग्रोथ रोकी, तो मीन्स कि DELLA क्या कर रहा है, DELLA तभी भी रिप्रेशन कर रहा है, क्योंकि उसके पूरे DELLA को म्यूटेट नहीं किया गया, सिर्फ बाइंडिंग डोमेन को म्यूटेट किया गया। तो इस तरह से ये DELLA का एक बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शन है। अब इसके बाद हम लोग, अब सबसे पहले अब आपने DELLA तो समझ लिया, अब हम लोग देखेंगे सिग्नलिंग, gibberellic acid की सिग्नलिंग seed germination में, क्योंकि मेजर फंक्शन हमने दो ही बताए हैं अभी तक फिलहाल, एक तो seed germination में gibberellic acid का फंक्शन होता है और दूसरा होता है फ्लावरिंग में, और एक और होता है शूट इलोंगेशन में, ठीक है, शूट इलोंगेशन में। ये तीन मेजर फंक्शन है, ये तो आपको एकदम टिप्स पर याद रहने चाहिए, ठीक है। अब इसके बाद अब इसमें आप देखिए कह रहे हैं कि seed germination में gibberellic acid की सिग्नलिंग कैसे काम करती है। तो यहाँ पे देखिए ये क्या है, ये मोनोकॉट का सीड है, ठीक है, मोनोकॉट मतलब मेज का सीड है। अब मेज के सीड में क्या होता है कि अगर हम किसी भी मेज का सीड देखते हैं तो कुछ इस तरह से होता है, इसमें एक इंडोस्पर्म होता है और एक बाहर की तरफ इसमें एक एलेरॉन लेयर होती है, ठीक है, एक एलेरॉन लेयर। तो ये देखिए ये एलेरॉन लेयर है, एलेरॉन लेयर के अंदर ये इंडोस्पर्म, इंडोस्पर्म क्या होता है, रिजर्व फूड होता है। जब सीड को जर्मिनेट करना होता है तो उस समय वो कुछ सिंथेसिस नहीं कर सकता है, ना तो वो फोटोसिंथेसिस कर सकता है, ना तो अभी जब जर्मिनेट करना शुरू किया है तो स्टार्टिंग में एकदम जस्ट स्टार्टिंग में वो ग्लाइकोलिसिस करके एनर्जी भी नहीं उसको मिल रही है। तो स्टार्टिंग में इंडोस्पर्म से ही क्या होता है कि ग्लूकोज रिलीज होता है स्टार्च के फॉर्म में, इंडोस्पर्म में आ, स्टोर रहता है मटेरियल ग्लूकोज के फॉर्म में, फिर इसके बाद उसको ग्लूकोज को यूटिलाइज करके एनर्जी मिलती है। तो इंडोस्पर्म क्या होता है, एक रिजर्व फूड होता है और उस रिजर्व फूड से ही क्या होता है कि डिग्रेड करके पूरे जर्मिनेटिंग सीड को आ, मतलब कि ग्रोथ करने के लिए एनर्जी मिलती है। अब इसके बाद किसी भी मोनोकॉट में दो स्ट्रक्चर होते हैं, एक होता है कोलियोप्टाइल, एक होता है कोलियोप्टाइल जो कि आगे चल के शूट बनाएगा, ठीक है। किसी भी जर्मिनेटिंग मोनोकॉट के सीड की बात कर रहे हैं, ठीक है, डाइकॉट की नहीं मोनोकॉट की, ये याद रखना है, जिसमें वन कॉटिलेडन्स होता है। तो मोनोकॉट में जो कोलियोप्टाइल होता है वो शूट का फॉर्मेशन करेगा और एक कोलियोप्राइजा होता है जो कि रूट का फॉर्मेशन आगे चल के करेगा, ठीक है, जब ये सीड जर्मिनेट कर जाएगा। तो कोलियोप्टाइल कोलियोप्राइजा हो गया, शूट रूट, यहाँ पे बीच में एम्ब्रियो होता है, ठीक है, यहाँ पे एम्ब्रियो होता है और इस एम्ब्रियो में, इस एम्ब्रियो से ही क्या हो, में एम्ब्रियो को एनर्जी चाहिए ना, तो वो एनर्जी कहाँ से मिलती, वो एनर्जी इसी इंडोस्पर्म से फूड, जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं कि स्टार्च है, फिर स्टार्च क्या हुआ, ग्लूकोज में चेंज हुआ, ग्लूकोज में चेंज होके यहाँ पे एनर्जी दे रहा है, ठीक है, एम्ब्रियो को एनर्जी दे रहा है। फिर इसके बाद अब तो अब ये देखिए, अब इंपॉर्टेंट रोल कि स्टार्च ग्लूकोज में चेंज कैसे हुआ। इंपॉर्टेंट बात यह है कि ग्लू स्टार्च ग्लूकोज में चेंज कैसे हुआ। तो क्या होता है कि gibberellic acid स्टोर फॉर्म में, ग्लाइकोसाइड के फॉर्म में gibberellic acid था, जब सीड को सीड सोकिंग की गई होगी तो gibberellic acid एक्टिव फॉर्म में आया, आने के बाद इस gibberellic acid ने एलेरॉन लेयर में सिग्नलिंग की, ठीक है, सिग्नलिंग होती है, सिग्नलिंग करने के बाद ये क्या करता है, अल्फा एमाइलेज एंजाइम को बनाता है। अब ये आपको याद रखना है, क्या करता है, अल्फा एमाइलेज एंजाइम को बनाता है और वो अल्फा एमाइलेज एंजाइम क्या करता है कि स्टार्च से ग्लूकोज में चेंज करता है। तो समझ में आया कि एक जर्मिनेटिंग सीड में gibberellic acid का कितना इंपॉर्टेंट रोल है। अगर gibberellic acid ना हो तो अल्फा एमाइलेज ही नहीं बनेगा, अल्फा एमाइलेज नहीं बनेगा तो जो इंडोस्पर्म में रिजर्व फूड है, स्टोर मतलब फूड है, वो ग्लूकोज में चेंज नहीं होगा। जब ग्लूकोज में चेंज नहीं होगा तो फिर एनर्जी कहाँ से मिलेगी और सीड कहाँ से जर्मिनेट करेगा। तो इसीलिए gibberellic acid इतना इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है seed germination में, ठीक है। तो और हाँ, एक यहाँ पे देखिए बीटा एमाइलेज लिखा, तो दो एमाइलेज होते हैं, एक अल्फा एमाइलेज होता है और एक बीटा एमाइलेज होता है। अल्फा एमाइलेज क्या होता है, जर्मिनेशन में इन्वॉल्व हो रहा है at the time of germination, लेकिन प्रायर टू जर्मिनेशन कुछ बीटा एमाइलेज भी एक्टिव फॉर्म में रहता है, ठीक है। मतलब कि जैसे ही जर्मिनेशन अल्फा एमाइलेज से प्रायर बीटा एमाइलेज भी एक्टिव फॉर्म में रहता है, ठीक। तो इस तरीके से वो प्रोटीएजेस के थ्रू एक्टिव होता है। तो अब ये सम, ये इतना बात समझ में आई। अब यहाँ पे जो सिग्नलिंग हो रही है, जैसे हमने बताया कि जीए ने क्या किया, जीए ने अल्फा एमाइलेज को बनाया। अल्फा एमाइलेज क्या है, एक एंजाइम है। अगर ये एंजाइम है तो इसको किसी जीन ने कोड किया होगा। अब सोचिए कि इस जीन ने जो अल्फा एमाइलेज को कोड किया है, वो कोड करने के लिए उसमें पूरी सिग्नलिंग चली है gibberellic acid की, कि जब ये जीन का एक्सप्रेशन हुआ है। तो अब हम लोगों को वही सिग्नलिंग देखनी है कि ये कैसे gibberellic acid अल्फा एमाइलेज के जीन के एक्सप्रेशन को करवाता है। ठीक है, इतना समझ में आया। अब यहाँ पे पूरी इसकी सिग्नलिंग दी हुई है। अब देखिए, सबसे पहले जैसे ही सीड की जर्मिनेशन वाली कंडीशन आई तो क्या हुआ कि ये gibberellic acid, ठीक है, ये जीए रिसेप्टर है, ये यहाँ पे आप देख रहे हैं ये क्या है, यहाँ पे ये एलेरॉन मेम्ब्रेन है, है ना, और यहाँ पे ये क्या है, जीए का रिसेप्टर है। gibberellic acid मीडियम में जैसे ही एक्टिव फॉर्म में आया, मैं सपोज सीड जर्मिनेट होने वाला, सीड सोकिंग हो गई, gibberellic acid एक्टिव फॉर्म में आ गया, तो gibberellic acid एलेरॉन लेयर में जाके यहाँ पे जो रिसेप्टर होता है वहाँ पे जाके बाइंड कर लेगा। जब ये रिसेप्टर से बाइंड कर लेता है तो यहाँ पे एक हेट्रोट्राइमेरिक प्रोटीन जी प्रोटीन होती है। ठीक है, तो अब हम आगे जब आपको सेल सिग्नलिंग बताएंगे तो वहाँ पे हम ये सब बताएंगे कि जी प्रोटीन जो ये जीए रिसेप्टर है ये कैसा होगा, जीपीसीआर रिसेप्टर होगा। जीपीसीआर रिसेप्टर से एक जी प्रोटीन लिंक्ड होती है, ठीक है, इसीलिए उसको जीपीसीआर कहता है, जी प्रोटीन लिंक्ड रिसेप्टर। तो जी प्रोटीन क्या होती है, जी प्रोटीन एक हेट्रोट्राइमेरिक प्रोटीन होती है। हेट्रोट्राइमेरिक जी प्रोटीन में क्या होती है, अल्फा, बीटा और गामा, थ्री सब यूनिट्स होती हैं। ठीक है, और जब ये gibberellic acid बाइंड करता है तो उस समय पहले तो ये इस फॉर्म में रहता है, हेट्रोट्राइमेरिक जी प्रोटीन के फॉर्म में रहता है, लेकिन जैसे ही जब ये इस पे बाइंड करता है तो ये एक्टिव फॉर्म में आ जाती है। एक्टिव फॉर्म में आने का मतलब ये होता है कि जो इसकी अल्फा सब यूनिट होती है ये अलग हो जाती है बीटा और गामा से, और अल्फा सब यूनिट क्या होती है, जीटीपी बाइंडिंग होती है, इसीलिए इसको जी प्रोटीन कहा जाता है। जीटीपी बाइंडिंग, ये क्या है, G alpha. G alpha active form में आ गई। जब जी अल्फा एक्टिव फॉर्म में आती है तो ये क्या करती है, यहाँ मेम्ब्रेन पे पाया जाता है एक एडेनाइलेट साइक्लेज, मेम्ब्रेन पे पाया जाता है एक एडेनाइलेट साइक्लेज। अब आपको पता है कि एडेनाइलेट साइक्लेज का काम क्या है, एडेनाइलेट साइक्लेज का काम होता है कि जीटीपी से, अगर एटीपी है तो एटीपी से साइक्लिक एएमपी बनाएगा, और अगर जीटीपी है तो साइक्लिक जीएमपी का फॉर्मेशन करता है। यहाँ पे सॉरी ग्वानिलेट साइक्लेज कहेंगे, एडेनाइलेट साइक्लेज तो एडेनाइलेट साइक्लेज करता है एटीपी से साइक्लिक एएमपी बनाने के लिए, और ग्वानिलेट साइक्लेज क्या करता है, जीटीपी से साइक्लिक जीएमपी बनाता है, ठीक। तो यहाँ पे क्या होगा, क्योंकि यहाँ पे जीटीपी से साइक्लिक जीएमपी बन रही तो यहाँ पे क्या होगा, ग्वानिलेट साइक्लेज एंजाइम होता है, तो ये एक्टिव हो जाता है। जब ये एक्टिव होता है तो ये क्या करता है, ये एक्टिव कराता है calcium independent signal transduction pathway. अब यहाँ पे ये स्टेप बीच में गायब कर दिए गए हैं, तो आप इसको इस तरह से समझिए इस calcium independent signal transduction pathway active होता है, क्योंकि यहाँ पे क्या है, साइक्लिक एम जीएमपी है, है ना, ये सेकंड मैसेंजर की तरह काम करता है। तो कैल्शियम एक डिपेंडेंट पाथवे होता है, कैल्शियम इंडिपेंडेंट। तो जो साइक्लिक जीएमपी के थ्रू यहाँ पे जब ये एक्टिव हो रहा है तो ये क्या है, साइक्लिक कैल्शियम इंडिपेंडेंट पाथवे हो रहा है, और जो कैल्शियम डिपेंडेंट होता है उसमें कैलमॉडलिन प्रोटीन का इन्वॉल्व होता है। तो ये क्योंकि कैल्शियम इंडिपेंडेंट है तो यहाँ पे किसी भी कैलमॉडलिन प्रोटीन का इन्वॉल्वमेंट नहीं होगा। जब ये एक्टिव होता है, जब ये पाथवे एक्टिव होता है साइक्लिक जीएमपी, तो ये क्या करता है, एक इंटरमीडिएट कंपाउंड होता है साइटोसॉल में, और इसको क्या कर देता है, एक्टिवेट कर देता है। एक्टिवेटेड जीए सिग्नलिंग इंटरमीडिएट, ये इंटरमीडिएट एक्टिव हो जाता है। जब ये इंटरमीडिएट एक्टिव होता है तो ये न्यूक्लियस के अंदर आता है, ठीक है, ये न्यूक्लियस के अंदर आया। जब ये न्यूक्लियस के अंदर आता है तो यहाँ पे ये डीएनए देख रहे हैं भाई, न्यूक्लियस के अंदर क्या है, डीएनए। इस डीएनए से ये DELLA repressor जो अभी तक हम लोग बात कर रहे थे, इस DELLA repressor ने यहाँ पे बाइंड करके रखा है। ये जो पिंक कलर का दिख रहा है ये DELLA repressor है, इसने यहाँ पे इस जीन को बाइंड करके रखा है। अब ये जीन क्या है, ये इनिबिटेड है, ये जीन इनिबिटेड है। लेकिन क्या होता है कि जब ये एक्टिव फॉर्म में, ये एक्टिव फॉर्म में आ जाता है और जब ये यहाँ पे अंदर आता है तो ये इससे बाइंड कर लेता है। जब ये इससे बाइंड कर लेता है तो इस रिप्रेसर को हटा के डिग्रेड करा देता है। यहाँ पे देखिए रिप्रेसर क्या हो रहा है, डिग्रेड हो रहा है। अब रिप्रेसर डिग्रेड हो गया तो ये फिर अब क्या हो जाएगा, ये एक्टिव फॉर्म में आ जाएगा, मतलब कि इसकी सिंथेसिस होने लगेगी। और क्या सिंथेसिस करने लगता है, एक जीन होता है जीए मिव जीन, ठीक है, जीए मिव जीन, जीए मिव एमआरएनए बनने लगा। कोई भी एमआरएनए बन गया, एमआरएनए बनने के बाद वो साइटोसॉल में न्यूक्लियस से कहाँ जाएगा, एमआरएनए बाहर जाता है। ये एमआरएनए बाहर आया, कौन सा, जीए मिव एमआरएनए बाहर आया। बाहर आने के बाद ये ट्रांसलेशन इसका होगा, ये प्रोटीन फॉर्म में चेंज हुआ। प्रोटीन फॉर्म में चेंज होने के बाद यहाँ पे प्रोटीन फॉर्म में चेंज हो गया। चेंज होने के बाद वापस फिर न्यूक्लियस के अंदर आता है। फिर न्यूक्लियस के अंदर आने के बाद एक दूसरा जीन, दूसरा जीन जो है अल्फा एमाइलेज जीन, इसके लिए ये मिव जीन ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर का काम करता है और ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर का काम करके इस एमाइलेज जीन को एक्टिव करा देता है और अल्फा एमाइलेज का एमआरएनए बनता है। अल्फा एमाइलेज का एमआरएनए बाहर जाएगा, अल्फा एमाइलेज प्रोटीन बनाएगा। प्रोटीन फिर इस तरह से यहाँ पे आप देख रहे हैं, क्योंकि अल्फा एमाइलेज को कहाँ आना है, एलोरॉन लेयर में।
ठीक है, क्योंकि एलेरॉन लेयर में रिलीज करना है किसको, अल्फा एमाइलेज को, और फिर वहां पे जाके वो स्टार्च को ग्लूकोज में डिग्रेड करेगा। तो फिर क्या होता है कि जो प्रोटीन बनी वो, जब भी आप प्रोटीन सॉर्टिंग पढ़ेंगे तो उसमें होता है कि इंडो मेम्ब्रेन सिस्टम होता है, ईआर में जाती है, प्रोटीन का मॉडिफिकेशन होता है, फिर यहाँ पे मॉडिफिकेशन होकर वेसिकल्स के थ्रू प्रोटीन को कहाँ रिलीज करा जा रहा है, मेम्ब्रेन में रिलीज किया जा रहा है। और जब ये मेम्ब्रेन में अल्फा एमाइलेज रिलीज हो जा रहा है, मेन इंपॉर्टेंट काम क्या था, अल्फा एमाइलेज को रिलीज कराना। अल्फा एमाइलेज रिलीज हो जाएगा तो ये क्या करेगा, ये स्टार्च को डिग्रेड कराएगा, डिग्रेडेशन ऑफ स्टार्च। कहाँ पे, जो इंडो मेम्ब्रेन में, ए सॉरी इंडोस्पर्म में जो स्टार्च था उसको डिग्रेड करके किसमें चेंज करेगा, ग्लूकोज में, ठीक है। तो ग्लूकोज का फॉर्मेशन हो जाएगा और उसी ग्लूकोज को यूटिलाइज करके सीड जर्मिनेट कर जाएंगे, ठीक। तो ये पूरी की पूरी सिग्नलिंग है, ये समझ में आई? अभी हम एक बार रिपीट कर रहे हैं, लेकिन आप अभी बताइए इतना समझ में आया? अच्छा बबली, एल ई इज, अगर कैपिटल कैपिटल एल ई है तो वो डोमिनेट है ना, डोमिनेट करेगा। समझ में आया बबली? तो देखिए अब एक बार फिर से हम रिवाइज कर दे रहे हैं, ये पूरा एक सेल है क्योंकि जगह कम थी और अगर हम एक ही उसमें रखते तो आप लोगों को दिखता नहीं अच्छे से, तो इसको, इस सेल को हमने दो पार्ट में, मतलब आप इसको ये समझिए कंटिन्यूएशन में सेल चल रही है, आधा इसका न्यूक्लियस इधर है और आधा इधर है, ये पूरा एक सेल है, एक सेल का प्रेजेंटेशन किया गया है। अब इसमें क्या होता है कि जब gibberellic acid की सिग्नलिंग होती है, जैसे ही gibberellic acid ये रिसेप्टर से बाइंड करता है, हेटेरोट्राइमेरिक जी प्रोटीन एक्टिव होती है। जब ये एक्टिव होती है तो इसकी अल्फा सब यूनिट एक्टिव होके ग्वानिलेट साइक्लेज को एक्टिव करती है, ग्वानिलेट साइक्लेज एक्टिव करके जीटीपी से क्या बनाती है, साइक्लिक जीएमपी का फॉर्मेशन करती है। साइक्लिक जीएमपी क्या करता है, एक इंटरमीडिएट कंपाउंड होता है उसको एक्टिव कर देता है। जब ये कंपाउंड एक्टिव हो जाता है तो ये जाता है न्यूक्लियस के अंदर, और जब ये न्यूक्लियस के अंदर जाता है तो ये क्या करता है, DELLA repressor को से बाइंड करके इसको डिग्रेड करा देता है। जब DELLA repressor डिग्रेड हो जाता है तो ये जीन एक्टिव हो जाता है, और ये जीन का नाम क्या है, ये जीन है जीए मिव बी जीन, जो कि जीन सिंथेसाइज करता है, जीए मिव एमआरएनए बनाता है। ये जीए मिव एमआरएनए बाहर जाता है, ट्रांसलेशन करके प्रोटीन बनाता है, ये प्रोटीन वापस न्यूक्लियस के अंदर आती है और ये काम करती है ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर का। किसके लिए transcription factor, alpha amylase gene के लिए, और अल्फा एमाइलेज की सिंथेसिस होने लगती है, अल्फा एमाइलेज एमआरएनए बनता है, अल्फा एमाइलेज बाहर आता है, प्रोटीन बनाता है, फिर इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में मॉडिफिकेशन के लिए जाता है, मॉडिफिकेशन में जाने के लिए गोल्जी में जाता है, गोल्जी से फिर ये वेसिकल्स के फॉर्म में रिलीज हो जाता है मेम्ब्रेन में, और फिर मेम्ब्रेन में रिलीज होकर अल्फा एमाइलेज को रिलीज करता है। अल्फा एमाइलेज जब रिलीज होगा तो स्टार्च से क्या बनेगा, ग्लूकोज बनेगा। उस ग्लूकोज को प्लांट यूटिलाइज करके सीड को जर्मिनेट कराएंगे, क्योंकि स्टार्टिंग में फोटोसिंथेसिस तो कर नहीं पा रहे, फूड तो बना नहीं पा रहे, तो उनको एनर्जी तो चाहिए ना जर्मिनेशन के लिए, तो वो ऐसे उनको मिलती है। समझ में आई बात सबको? पूरा प्रोसेस समझ में आ गया seed germination का? हम्म, ठीक है। तो यहाँ पे ये वन टू थ्री आप देख ही रहे हैं, यहाँ पे नंबर लिखा हुआ है सारा, वन टू थ्री है ना, फोर फाइव सिक्स सिक्स, फिर देखिए यहाँ पे सिक्स है तो यही सिक्स हमने यहाँ से इसको कट करके रख दिया, फिर सेवन एट नाइन और ये टेन है, ये इलेवन, ये इतने पूरे स्टेप्स हैं और ये सारे स्टेप्स हमने वन बाई वन यहाँ पे लिख दिए, ठीक। तो जैसे G A G A form embryo first bind to cell surface receptor से पहले बाइंड करता है। Cell surface G A receptor complex interact with heterotrimeric G protein, initiate two separate signal transduction chain. Calcium ये इंडिपेंडेंट होगा, pathway involving cyclic GMP result activation of signalling. The activated activated signaling intermediate bind to DELLA repressor protein in nucleus, DELLA repressor degraded. अब इसके बाद the inactivation of DELLA repressor allow the expression of MYB gene. MYB gene का एक्सप्रेशन होता है, ठीक है। मिव जीन के एक्सप्रेशन के बाद क्या होगा, मिव जीन का एक्सप्रेशन होता है। मिव जीन किसको कराता है, अल्फा एमाइलेज के जीन को एक्सप्रेशन कराता है। अल्फा एमाइलेज क्या करेगा, स्टार्च का फिर ट्रांजिशन होता है अल्फा एमाइलेज का हाइड्रोलिटिक जीन में। Alpha amylase hydrolase are synthesize in rough ER. फिर इसके बाद क्या होता है कि ये गोल्जी से सिक्रीट होता है, सिक्रीट होके कहाँ जाता है, सिक्रीट होके मेम्ब्रेन में फ्यूज कर जाता है। चलिए, तो ये तो हो गया स्टेप्स किसमें, कि seed germination के फॉर्म में, ठीक है। seed germination के फॉर्म में कि किस तरह से सीड को जर्मिनेट करने में gibberellic acid की सिग्नलिंग हो रही है और gibberellic acid अल्फा एमाइलेज को बना रहे हैं। अब इसके बाद ग्रोथ की अगर हम लोग बात करें कि ग्रोथ रिस्पॉन्सेज में कैसे काम करता है, तो देखिए यहाँ पे, जैसे यहाँ पे आप डायग्राम ही देख रहे हैं कि DELLA क्या कर रहा है, ग्रोथ को ग्रोथ रिस्पॉन्सेज को इनहिबिट करता है। तो बिल्कुल सही बात, क्योंकि DELLA एक रिप्रेसर है और ये क्या करता है, ग्रोथ रिस्पॉन्सेज को इनहिबिट करता है। अब सपोज कि gibberellic acid बना, अब मान लीजिए मीडियम में ऐसा हुआ कि gibberellic acid आ गया है, gibberellic acid एक्टिव फॉर्म में है या सिंथेसिस हो रही है, तो gibberellic acid soluble receptor, ठीक है, ये क्या है, gibberellic acid soluble receptor, जिसका इस रिसेप्टर का नाम क्या है, अगर फुल नेम देखें तो gibberellin A insensitive dwarf one. तो इसको म्यूटेट करके इस रिसेप्टर को देखा गया तो प्लांट ड्वार्फ मिल रहा था, तो इसलिए इसका नाम उल्टा रखा गया है। काम तो इसका ग्रोथ कराना है, लेकिन एक्चुअली में जब म्यूटेट करके देखा गया तो इसका नाम इसलिए gibberellin A insensitive dwarf one, तो इसलिए इसका फुल नेम पे मत जाइए। जी I D one ये एक क्या है, ये एक सॉल्युबल रिसेप्टर है।
सॉल्युबल रिसेप्टर है, ठीक, तो जो कि gibberellic acid से बाइंड करता है। तो क्या हुआ कि जब gibberellic acid ने जी I D one से बाइंड किया तो बाइंड करने के बाद ये क्या करता है, DELLA repressor से बाइंड कर लेता है। हम्म, हमने आपको इससे पहले भी एक ये वाला डायग्राम बताया था, हमने ये वाला इसमें आपको समझा ही दिया है। तो यहाँ पे ग्रोथ रिस्पॉन्सेज के अकॉर्डिंग सेम चीज़ को थोड़ा सा और एलोबरेट करके बता रहे हैं। तो यहाँ पे क्या हुआ कि DELLA, DELLA जो है ये जब दोनों बाइंड, ये तभी कंडीशन जब ये दोनों बाइंड करेंगे, जब ये दोनों बाइंड कर जाएंगे तो फिर इसमें जो बाइंडिंग डोमेन होगा इससे ये DELLA repressor से बाइंड करके इसको एस सी एफ कॉम्प्लेक्स के थ्रू डिग्रेड करा देते हैं ट्वेंटी सिक्स एस प्रोटियाजोम के थ्रू। और जब ये डिग्रेड हो जाता है तो फिर ये जो रिसेप्टर हैं मतलब कि gibberellic acid और ये आगे की सिग्नलिंग प्रोसेस करते हैं और ग्रोथ रिस्पॉन्सेज होने लगते हैं। जैसे ही DELLA डिग्रेड होगा तो ग्रोथ रिस्पॉन्सेज होने लगेंगे, DELLA एक्टिव रहेगा तो क्या होगा कि उस कंडीशन में ये इनहिबिट करेगा। समझ में आई बात? अब इसके बाद हम लोग तो ये तो इसका, अब इसमें ये जो एस सी एफ कॉम्प्लेक्स लिखा है तो आपको हमने आपको ऑलरेडी ऑक्सिन में बताया था, जैसे यहाँ भी डिग्रेड हो रहा है तो यहाँ भी ट्वेंटी सिक्स एस प्रोटियाजोम के थ्रू एस सी एफ कॉम्प्लेक्स के थ्रू ही डिग्रेड कराया जाएगा। तो डिग्रेडेशन के मैकेनिज्म में हमने आपको S C F complex already बताया। एस सी एफ कॉम्प्लेक्स क्या होता है, एफ बॉक्स प्रोटीन होती है जिसके पास ये चार मीन्स यूनिट होते हैं, S K F one, quillin, R B X one और एफ बॉक्स। ठीक है, एफ बॉक्स क्या करता है, एफ बॉक्स रिक्रूट कराता है टारगेट प्रोटीन जिसको डिग्रेड कराना। सपोज कि DELLA को डिग्रेड कराना तो DELLA एक टारगेट प्रोटीन हो गई, DELLA को एफ बॉक्स रिक्रूट करेगा, रिक्रूट करने के बाद ये सब पूरा एस सी एफ कॉम्प्लेक्स मिलकर यूबिक्विटिनाइजेशन कराता है, E, E two enzyme ubiquitin molecule को लेके आता है और ये कलेक्टिवली एफ बॉक्स प्रोटीन या एस सी एफ कॉम्प्लेक्स को क्या कहते हैं, E three ubiquitin ligase, E three ubiquitin ligase. तो इस तरीके से क्या होता है कि ये पूरा प्रोसेस में क्या होता है, E two enzyme ubiquitin molecule को लेके आता है और ये एस सी एफ बॉक्स जिसको कहते हैं ई थ्री यूबिक्विटिन लाइगेज, ये क्या कराता है, टारगेट प्रोटीन में यूबिक्विटिनाइजेशन कराता है और इस तरीके से डिग्रेडेशन करा देता है। और इसीलिए इसको एफ बॉक्स कहा गया है या एस सी एफ कॉम्प्लेक्स क्यों कहा गया है, इसके एस के एफ, क्विलिन और एफ बॉक्स इन तीन के नाम की वजह से इसको एस सी एफ कॉम्प्लेक्स कहा जाता है। तो ये कॉमन है, चाहे वो ऑक्सिन की बात करें या फिर इसकी बात करें। अब इसके बाद हम लोग इसके कंक्लूजन पे अगर हम लोग जाएं, ठीक है, gibberellic acid के कंक्लूजन पे जाएं, the activated signalling intermediate bind to DELLA repressor. पहले वाले सिग्नलिंग में हमने क्या देखा कि DELLA repressor से बाइंड करता है न्यूक्लियस में, तो DELLA repressor से जब बाइंड कर लेगा इंटरमीडिएट तो उसको फिर क्या कराता है, डिग्रेड करा देता है। DELLA repressor are degraded when bound to G A signal, ठीक है, जी ए सिग्नल से जैसे ही बाइंड करता है DELLA repressor डिग्रेड हो जाता है। The inactivate inactivation of DELLA repressor allow जैसे ही DELLA repressor इनएक्टिवेट होता है तो वो क्या क्या अलाउ कर देता है, एक्सप्रेशन ऑफ मिवजीन, मिवजीन का एक्सप्रेशन होता है, as well as other gene to produce through transcription, processing, translation, और इस तरीके से सारे जीन एक्टिव हो जाते हैं। ठीक है, तो ये थी gibberellic acid की सिग्नलिंग।